नमस्कार दोस्तों, Totke Mantra यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो टॉपिक है उन लोगों के लिए है जो अपने दुश्मन से बहुत है परेशान। तो दोस्तों यदि आपका दुश्मन बहुत प्रभावशाली और बलशाली है, आप उसका कुछ नहीं कर पा रहे, तो आपको यह टोटका आपके लिए बहुत असरदार यह टोटका है। इस टोटके से आप अपने दुश्मन को खत्म कर सकते हैं, उसको बर्बाद कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों यदि आप अपने दुश्मन को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं, दोस्तों कभी कभार हमारे दुश्मन ऐसे बन जाते हैं जिसके दौरान हमारे घर परिवार में ऐसी अड़चन देने लग जाते हैं, घर परिवार के अंदर दरारें पैदा कर देते हैं, भाई भाई को दूर कर देते हैं और हमारे घर परिवार के अंदर स्त्रियों के ऊपर बुरी नज़र डालते हैं और डालने के बाद में वह अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं, उनको बहला फुसला लेते हैं, वह उनकी ही बातें कहना मानने लग जाते हैं। दोस्तों यदि आप भी उनमें से एक हैं तो यह छोटा सा उपाय करने से आपका दुश्मन बर्बाद हो जाएगा, दुश्मन खत्म हो जाएगा इस उपाय टोटके से। दोस्तों यह टोटका बहुत असरदार टोटका है। इस टोटके को करने से पहले कुछ सावधानी आपको रखनी होगी। जो सावधानी रखनी होगी वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। आपको सिर्फ उसके लिए एक आपको काला कपड़ा लेना होगा। अपने दुश्मन का कोई भी कपड़ा लेकर उसका एक पुतला का आकार देना होगा और थोड़ी सी मात्रा के अंदर चावल और दो लौंग और अपने दुश्मन की एक फोटो लेनी होगी और दो सुपारी और एक कील। इसको दोस्तों करना क्या होगा, इसको सबसे पहले एकांत जगह के ऊपर बैठ जाएं और दक्षिण की तरफ मुंह कर लें और मुंह करने के बाद में उस पुतले के ऊपर उसकी फोटो रख दें और उसके अंदर एक कील इस प्रकार से आपको वार कर दें। वार करने के बाद में दो सुपारी उसकी छाती के ऊपर इस प्रकार से रख दें और दो लौंग को इस प्रकार से। दोस्तों यह करने से आपका दुश्मन आपका बीमार हो जाएगा, बिस्तर पकड़ लेगा और वह धीरे-धीरे के मर भी जाएगा। दोस्तों यदि आप अपने दुश्मन को खत्म करना चाहते हैं तो उसके अपने दुश्मन का ख्यालात अपने सोचना होगा भी उसकी मृत्यु किस प्रकार से हो। यदि आप उसको बिस्तर पर डालना चाहते हैं तो आपको ध्यान करना होगा कि वह बिस्तर पर चला गया है। तो दोस्तों इसको अपने को एक पोटली के अंदर ले जाकर बंजर जगह के ऊपर इसको दबा दें और दबाने के बाद में यह चावल के दाने उस जहां पे आप खड्डा खोदकर इस पुतले को और कपड़े समेत उसको दबाएंगे, दबाने के बाद में यह चावल की मात्रा थोड़े से चावल उसको इस प्रकार से चारों तरफ इस प्रकार से कर दें, इस प्रकार से चारों तरफ रख दें। रख देने के बाद में आप देखेंगे कि आपका दुश्मन जिस प्रकार से आप उसको करना चाहते हैं, उसको बीमार करना चाहते हैं या उसको पागल करना चाहते हैं, जैसा आप चाहते हैं वैसे आपका दुश्मन हो जाएगा बर्बाद। दुश्मन आपका खत्म होने लग जाएगा। दोस्तों यह टोटका बहुत महाशक्तिशाली टोटका है। यह टोटका तभी करना जब इसकी आपको बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो।
दोस्तों सावधानी जो होगी वह आपको किसी भी प्रकार का सेंट, इत्र, परफ्यूम नहीं लगा होना चाहिए। और यह आपको उपाय टोटका शनिवार और अमावस्या के दिन ही करना होगा और दिन के 12 बजे और या रात के 12 बजे।
दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद दोस्तों।